जय माता दी, welcome to my channel friends. आज की वीडियो में हम जानेंगे एकादशी के व्रत के बारे में। साल में 24 एकादशी होती हैं, मलमास पड़ता है तो 26 एकादशी होती हैं। कुछ बड़ी एकादशी होती हैं जिनका व्रत बहुत लोग करते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं, मोस्टली ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो पूरे 24 और 26 एकादशियों का व्रत करते हैं। मैं एकादशी का व्रत कैसे करती हूँ उसके बारे में आपको बताऊंगी। कुछ ही एकादशियों का व्रत करती हूँ मैं, साल के 24 एकादशी का व्रत नहीं करती हूँ। बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको एकादशी के व्रत के बारे में संपूर्ण जानकारी दूंगी। कुछ लोग डरा देते हैं कि एकादशी को व्रत को ऐसे नहीं करना चाहिए, आपने ऐसे कर दिया तो आपको व्रत का फल नहीं मिलेगा, और कुछ लोग कुछ ज़्यादा ही आडंबर बता देते हैं। तो मैं अंधविश्वास में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती हूँ। मैं आपको बताऊँगी कि एकादशी के व्रत को आप बहुत ही सरल तरीके से कैसे कर सकते हैं। कुछ बड़ी एकादशी होती हैं, जैसे देवठान की एकादशी आती है तो उस दिन क्या होता है, शादियां शुरू हो जाती हैं और बहुत से लोग देवठान की एकादशी का व्रत नहीं करते हैं कि शादी पार्टी में जाना है, दावत खानी है। तो मैं उनको बताना चाहूँगी कि साल की जो बड़ी बड़ी एकादशियाँ होती हैं तीन चार, उनका व्रत ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बता दूँ मैं आपको कि एकादशी का व्रत बहुत सरल तरीके से आप कैसे करें जिससे आपको संपूर्ण फल की प्राप्ति हो। एकादशी का व्रत सर्वाधिक व्रतों में सबसे ज़्यादा महत्व करता है, रखता है। तो जो भी व्रत करने वाले होते हैं, मेरी माताएं हैं, मेरी बहनें हैं, मेरी बेटियां हैं या मेरे भाई लोग हैं, जो भी हैं, तो मैं उनको बताऊंगी कि जो एकादशी का व्रत एक दिन पहले यानी दसवीं से स्टार्ट करते हैं, जो शिव उपासक होते हैं, जो शिव जी की पूजा करने वाले होते हैं, वो दसवीं से ही अपना एकादशी का व्रत स्टार्ट कर देते हैं और वो फिर उनका व्रत एकादशी का पूरा होने के बाद ही समाप्त हो जाता है। और जो वैष्णव होते हैं, जो भग-, विष्णु भगवान के भक्त होते हैं, विष्णु भगवान को मानने वाले वैष्णव भक्त जो होते हैं, वो द्वादशी से मिली हुई एकादशी का उपवास करते हैं और त्रयोदशी आगमन से पूर्व ही पहला उपवास पूरा करना ठीक मानते हैं। तो आपको अब समझ आ गया होगा कि जो लोग ये कहते हैं ना कि दसवीं से ही खाना नहीं खाना चाहिए, रात को ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, वो शिव उपासक होते हैं। और जो वैष्णव भक्त होते हैं वो अपने व्रत को किस तरह से करते हैं मैंने आपको बता दिया। अभी आपको समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में फिर एक बार लिखकर पूछ सकते हैं, मैं आपके सभी सवालों के जवाब दूंगी। तो एकादशी का व्रत जो होता है उसमें दसवीं वाले दिन आपको रात को भोजन नहीं करना होता है। एक दिन दिन में ही काम खाना खा लीजिए, जैसे कि रा-, दोपहर के बाद आप शाम तक खाना खा लीजिए, रात को मत खाइए, दूध पी लीजिए, फल खा लीजिए। और आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा। आपको एकादशी से एक दिन पहले लहसुन, प्याज, अंडा, मांस, मदिरा ये सब नहीं खाना है, इनका त्याग कर देना होता है।
जब आप सुबह उठेंगे तो आपको प्रातःकाल जल्दी उठना है। आपको टूथ जो पेस्ट होता है उससे ब्रुश नहीं करना होता है। आप नींबू की, जामुन की, आम की, किसी भी वृक्ष की लकड़ी से दातुन कर लीजिए, नहीं तो गुनगुने पानी से आप काफ़ी सारे कुल्ले कर कर अपना गला और अपने दांतों को साफ कर लीजिए। आपको पेस्ट नहीं करना है। आपको उस दिन बाल नहीं धोने होते हैं और आपको उस दिन सुबह को संकल्प करना होता है। जब आप भगवान से संकल्प करेंगे तो प्रभु से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, हे देव, मेरी लाज आपके हाथ है, आप ही मेरे रक्षक हैं, मेरे, मेरा आज एकादशी का व्रत संपूर्ण हो, मेरे को ऐसी मति प्रदान करें कि मैं किसी भी कुकर्म करने वाले, चोरी करने वाले, झूठ बोलने वाले ऐसे व्यक्ति के संपर्क में ना रहूँ, मेरा विवेक अच्छा रहे, मेरे पिछले जन्म के और मेरे इस जन्म के सभी पापों को आप नष्ट करें और मेरा व्रत पूरा करने में मेरी सहायता प्रदान करें। इस तरह से अगर आप भगवान से प्रार्थना करके प्रभु से और फिर आप व्रत शुरू करते हैं तो आपको संपूर्ण फल की प्राप्ति होगी और आप ना चाहते हुए भी, मतलब कि आपको बिल्कुल भी चिंता ही नहीं करनी होगी कि मेरा व्रत पूरा होगा नहीं होगा, आपका व्रत भगवान स्वयं आपका पूरा कराएंगे। पूरा दिन आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहें, नहीं तो आप विष्णु सहस्त्र नाम की किताब ले लें, उसे पढ़ें और एकादशी की कहानी जरूर पढ़ेंगे व्रत वाले दिन सुबह में ही। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, मैंने आपको बताया कि आपको पेस्ट नहीं करना है, आपको भगवान की मूर्ति के सम्मुख या अपने जो घर का मंदिर है वहाँ आपको संकल्प लेना है। आपको उस दिन गमलों की खुदाई करना या कोई साफ सफाई ऐसी नहीं करनी है जिससे आपके हाथ से चींटी कीड़े मर जाएं, तो वो उस चीज़ का ध्यान रखना है। तो आप डीपली सफाई एक दिन पहले ही कर लें, अपने मंदिर की सफाई एक दिन पहले ही कर लें। एकादशी वाले दिन ऐसा कोई काम ना करें जो आपके हाथ से कोई भी कीड़े चींटियाँ वो मरें। और उसके बाद में आप उसको, आपको उस दिन बाल भी नहीं धोने हैं, आपको सेव नहीं करनी है, दाढ़ी नहीं बनानी है अगर आप पुरुष हैं तो। और आपको उस दिन बिल्कुल भी ऐसा कोई काम नहीं करना है जो, जिसमें आपको अपने मन से अंदर आत्माओं से ये लगे कि ये गलत है या मैं ये पाप कर रहा हूँ। झूठ बोलने वाले व्यक्तियों के भी संपर्क में आपको नहीं जाना चाहिए। आप कीर्तन नहीं कर सकते हैं तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहें। स्नान करने के बाद फिर आपको मंदिर में भगवान को श्रृंगार देना है, आपको भगवान को सजाना है, चाहे आपके पास विष्णु भगवान की मूर्ति तस्वीर है, चाहे आपके पास ठाकुर जी लड्डू गोपाल हैं, या आपके पास राधा कृष्ण जी हैं, तस्वीर है, मूर्ति है, जो भी है, आप उनको श्रृंगार दें, स्नान कराएं। और उसके बाद में आपको फिर भगवान के आगे भोग रखना है। भोग आप ऐसा रखें जो आप भी उसे खा लें और उसमें से आपको भोग में से ब्राह्मण देव को और गाय को भी निकालना है। आप गौ माता को, ब्राह्मण देव को फलाहार अवश्य कराएं। और आपको अगर एकादशी वाले दिन आपके किसी पड़ोस में, रिश्तेदारी में किसी की डेथ हो जाती है तो आपको क्या करना है, एक फल लेकर संकल्प, मतलब एक फल लेकर के दान कर देना है उन, और कहीं भी जा कर के मतलब मंदिर में दे दीजिए, गाय को दे दीजिए। इस तरह से आप जब ऐसे करते हैं तो आप अगले दिन अगला व्रत कर लीजिए, या आपको व्रत खंडित नहीं होगा। अगर आप ऐसे करते हैं तो आप मतलब कोई भी फल ले लें, आप केला ले लें, कोई भी फल ले सकते हैं, खरबूजे का मौसम है खरबूजा ले लें, कुछ भी लें, वो आप खिला दें या मंदिर में चढ़ा दें संकल्प करके। तो उससे और उनका जब अस्थि प्रभाव हो जाए या तेरहवीं हो जाए, उसके बाद अपना व्रत फिर से शुरू कर सकते हैं। तो आपको क्या होगा, उनके निमित्त दान हो जाएगा और आपका व्रत खंडित नहीं होगा। तो इस तरह से आप अपना व्रत अगला कर सकते हैं। तो मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे रही हूँ, जो एकादशी का व्रत करते हैं तो उनको हो सकता है आपको मेरे सभी प्रश्नों के जवाब इस वीडियो में मिल जाएंगे। फिर मैं आपको इस व्रत की कथा भी सुनाऊंगी, papmochaniekadashi की कथा मैं इसी वीडियो में आपको सुनाऊंगी। मैं आपको पूरी डीपली जानकारी दे रही हूँ जिससे कि आपको कोई परेशानी ना हो। आपको इस दिन जो भी अमृतमय फल होते हैं वो खाने हैं और आपको ऐसी कोई चीज़ नहीं खानी है जैसे गोभी, गाजर, सलगम, पालक, कुल्फा, ये जैसे कुल्फा की दाल होती है, ये सब नहीं खानी होती हैं। आप मूली, आम, अंगूर, केला, बादाम, पिस्ता, अमृतमय फलों का आपको सेवन करना है और प्रभु को भोग लगाकर ही आपको भोजन करना है। तुलसी दल चढ़ाना है। तुलसी एकादशी के दिन नहीं तोड़ते हैं, इसलिए एक दिन पहले तोड़कर रख लीजिए, नहीं तो सूखी हुई तुलसा जी जो आपकी होती हैं उनकी डंडियों को काट कर आप अपने पास रख लीजिए। आप उस दिन वो सूखी डंडियां भी रख सकते हैं भगवान जी के पास में और आपका भगवान जी भोग स्वीकार करेंगे। आप भगवान जी को दक्षिणा रखिए, मिष्ठान रखिए और आप फिर वो मंदिर में दे सकते हैं या किसी ब्राह्मण देवता को दे सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना एकादशी का व्रत करेंगे और फिर वही जो आप भोग लगाते हैं प्रभु को वही आप खा लीजिए। इस व्रत में एक बार व्रत का नमक भी आप ले सकते हैं भोग में। आप बस आपको समा के चावल नहीं खाने हैं, इसमें चावल नहीं खाए जाते हैं। मैं पहले भी अपनी एकादशी की वीडियो में बता चुकी हूँ। तो आप वैसे आप आलू जो भी आप खाते हैं वो सब बना सकते हैं, कूटू वगैरह बना सकते हैं, शकलगंदी का हलवा बना सकते हैं, आलू का हलवा बना के खा सकते हैं, ड्राई फ्रूट खा सकते हैं, ये सब खा लीजिए आप। और आपको सभी प्राणियों के प्रति दया भाव रखना है, सत्य वचन बोलने हैं, तभी आपको अपने व्रत की दिव्य फल की प्राप्ति होगी। आपको छल कपट नहीं करना है और मधुर वार्तालाप करना है, क्रोध नहीं करना है। भगवान से यही संकल्प करना है सुबह कि मेरा प्रभु इस व्रत में आप साथ दें, तो आपको ना क्रोध आएगा और ना ही आप किसी भी छल कपट वाले व्यक्ति से वार्तालाप के संपर्क में जा पाएंगे। तो ये हो गई बात एकादशी व्रत रखने के नियम की। अब मैं आपको बताऊंगी कि एकादशी के व्रत में कथा क्या है, papmochaniekadashi की कथा।
चित्ररथ नामक उपवन में देवेंद्र यानी इंद्र भगवान का क्रीड़ा स्थल था। उस वन में एक मेधावी नामक ऋषि थे जो भगवान शंकर के भक्त थे। वे तपस्या करते थे। शंकर भगवान के सेवकों को कामदेव के मध्य जन्मजात शत्रुता थी। इंद्र दरबार की प्रसिद्ध अप्सरा मंजू घोषा उस ऋषि को देखकर उस पर प्रेमासक्त हो गईं। अतः वह मुनि और मंजू घोषा बहुत समय तक रमण करते रहे। समयावधि पूरी होने पर मंजू घोषा ने ऋषि से देवलोक वापस जाने की अनुमति मांगी, परंतु ऋषि ने उससे कहा कि अभी तो पहला दिन ही गुजरा है, अतः कल तुम जा सकती हो। कुछ काल बाद अप्सरा ने अपने अनुरोध को दोहराया, परंतु ऋषि ने इनकार कर दिया। इस पर अप्सरा बोली, हे ऋषि, अब तो मुझे जाना ही होगा। ऋषि ने समय गणना की तो पता चला कि प्रेमालाप में उनको सत्तावन वर्ष सात महीने और तीन दिन पूरे हो चुके थे। इस प्रकार ऋषि को मालूम हुआ कि इस कुटनी ने तो मेरे व्रत को मेरी तपस्या को बेकार कर दिया है और उनको बहुत क्रोध आया। क्रोध होने पर मंजू घोषा को शाप दे दिया कि हे नारी, तूने मेरा सारा तपोबल नष्ट किया है, अतः अब तू पिशाचनी योनि में जा। इस पर मंजू घोषा बहुत घबराई और उसने ऋषि से शाप मुक्ति का उपाय पूछा। मुनि बोले, हे मंजू घोषा, अब तेरी मुक्ति केवल चैत मास की कृष्ण पक्ष की papmochaniekadashi के उपवास से ही संभव है। अतः यदि तुम यह उपवास विधि विधान से करो तो तुम्हारे सब पाप नष्ट हो जाएंगे। इस प्रकार मेधावी मुनि ने अपने पिता के आज्ञा और मंजू घोषा ने मेधावी ऋषि के आदेश से पाप विनाश
आदेश से पाप विनाश ने एकादशी का उपवास नियम के अनुसार किया और अंत में वे दोनों ही अपने सभी पापों से मुक्त हो स्वर्गलोक को चले गए और अंत काल तक वहाँ सुख भोग करते रहे, जीवन व्यतीत करते रहे। इस एकादशी उपवास के पुण्य से पापों का विनाश होता है तथा इसका पुण्य एक हजार गोदान के बराबर होता है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा। टिल then bye bye, जय माता दी, राधे राधे।